तो आज हम मैंगो डिंक बनाएंगे एक मैंगो मोलिटो और मैंगो शेक बनाएंगे तो इसके लिए हमने ये मैंगो लिया है इसको पहले हम जो है काटेंगे और मैंगो के स्लाइस इस तरह से काटके निकालेंगे एक बाउल में हम डालते जा रहे है गर्मियों का मौसम भी है और ये मैंगो मोहितो बहुत अच्छा लगता है इस आम का टेस्ट बहुत अच्छा है थोड़ा से खटा मीठा रखता है इसके स्लाइस हमने कर लिये हैं अब इसे हम ग्राइंडर मी डालके ग्राय्ड करेंगे इसके लिए हम ग्राइंडर जार ले रहे जार में मैंगो को डाल डे बाउं और साथ मैं कि ये ये आम ठोड़ा कर्टा मीठा है तो थोड़ा सुगर सीरफ इसमें डाल दे रहे हैं और जिसको जाता है मीठा नहीं पसंद है वह बिदा सुगर सीरफ के भी बना सकता है इसको अब हम घुलाइन करेंगे ब्राइंड करने के लिए हम मिंसर के पास है यह देखिए मैंगो की फ्यूरी हमने बना करके एक बाउल में रख लिए अब इसके आगे की त्यारी करते हैं इसके लिए हमने एक इंच अद्रका टुकडा लिया है इसको जो क्रश करना है हमें और यह थोड़े से मिंट लीफ है को दीने के पत्ता है और यह नीमबू नीमबू भी काट करके इसमें डालके क्रश करेंगे इसमें क्रश करेंगे बड़ी अच्छी से खुश्बू आ रही है इसमें नीमबू और मिंट यह हमने जो क्रश किया हुआ है नीमबू और मिंट और अद्रका टुकडा इसमें जो हम आप हम एक ग्लास में सब को आरेंज करेंगे इसके बाद इसमें हम आइस डालेंगे अब यह आइस के बाद हमने जो प्यूरी बनाई है इसको हम इसमें डालेंगे इसमें हम थोड़ा सब ब्लैक सोल्ट काला नमक एक पिंच डालेंगे और यह सोड़ा है इसमें सोड़ा वाटर इसमें अब डालने के बाद इन सब को हम धीरे से मिक्स करना है मिक्स कर देंगे यह लेकर बड़ा यह पुरा मेरा मिक्स हो गया है अब इसमें हम यह निम्मो की स्लाइस लगा देंगे यह निम्मो की बेस का एक स्लाइस लगा दिया और यह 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 द्रिंक हमारी त्यार हो गई है हम अपनी दूसरी वीडियो बना रहे हैं जिंक हमने इसके लिए दशैरी आम लिया है यह बहुत मीठे होते हैं यह मलीहाबाद में इसके पैदावार बहुत जागा होती है इसको अभी हम छील लेते हैं छील के फिर इसका हम पल्व निकाल करके मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर देंगे इसको अब हम ग्राइंड करके फिर हम आपको दुकाते हैं यह मैंगो शेक हमारे ग्राइंड हो गया फाइन इसको हम ग्लास में डालते हैं इसमें हम चियासी जिसको तुस्य का बीज भी बोलते हैं इसको भी डाल रेते हैं इसमें थोड़े से ड्राइटूट डालेंगे थोड़े ट्राइटूट आलेंगे इसमें अब नहीं आईस डाल रहे हैं राइस डाल करके इसको मिला देते हैं थोड़े से ड्राइफूट उपर डाल देते हैं रोज सीरफ है थोड़ा से हम इसमें रोज सीरफ डाल दे रहे हैं रोज सीरफ का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है अब इसमें हमने इस्टो लगा दिया है अब यह सर्फ करने के लिए बिल्कु क्यार है अब हमारी दोनट रिंक बनके त्यार हो गई है मेंगो मॉरितो और मेंगो शेक और इसको आप जो ट्राइ जरूर कीजेगा और ट्राइ करने के बार मुझे कमेंट बॉक करके जरूर बताईएगा कि आपने कैसे बनाया और कैसा लगा आपको मेरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धनेवाद